नमस्कार बच्चों आज हम आपके सामने व्यवसाईक अध्यान की दूसरी पुष्टक का तीसरा अध्याय लेकर आए हैं इस अध्याय में हम व्यवसाई के पर्यावरण की बात करेंगे पर्यावरण शब्द जो है वो आप सब के लिए नया नहीं होगा पर्यावरण का अर्थ होता है हमारे आसपास का महाल या वातावरण इसी प्रकार जब एक व्यवसाई किसी इस्थान, छेत्रő या समुदाय की बीच अपनी स्थापना करता है वो वहाँ अपना व्यवसाई चलाता है तो उसके आसपास का जो महाल होता है उसके जो घटक होते हैं वो उसका परियावरण बनाते हैं हम कह सकते हैं कि व्यवसाईक परियावरण का अर्थ है वो सभी व्यक्ति, संस्थान या अन्य शक्तियां जो एक व्यवसाईक उध्यम से बाहर उसके आसपास है लेकिन वो उस व्यवसाय के परिचालन में महत्वपूर्ण भूमी का निभाते हैं तो हमारे व्यवसाय या बिजनस के आसपास आने वाले उस सभी चीजें व्यक्ती हो चाहे संस्थान हो या अन्य सभी शक्तियां हो जो मिलकर व्यवसाय के उपर अपना प्रभाव डालती है वो व्यवसाय के परियावरन का हिस्सा कहलाती है बच्चों यह अध्याय बहुत ही रोचक वह महत्वपूर्ण अध्याय है आप इसके सभी भागों को ध्यान से देखें सुने वह पढ़ें आपको मज़ा भी आएगा वो काफी कुछ सीखने को भी मिलेगा व्यवसाय के परियावरन में जब आगे बढ़ते हुए अगर इसकी बात करें तो हम बहुत सरल शब्दों में अगर देखें तो इसका अर्थ हुआ वो सभी चीजें जो एक व्यवसाय पर प्रभाव डालती हैं लेकिन ये व्यवसाय के बाहर होनी चाहिए एक व्यवसाय दो तरह की चीजों से प्रभावित होता है कुछ चीजें व्यवसाय के अंदर की होती हैं जैसे कर्मचारियों से जुड़ेवे मुद्दे या स्वामियों से जुड़ेवे मुद्दे उनके निर्णयादी ये विवसाई की अंदर के बाते हैं ठीक उसी तरह वेवसाई के बाहर की भी कुछ चीज़े हैं जैसे कि यदि सरकार मान लीजे करों में विर्द्धी करती है टैक्स बढ़ाती है तो वस्तुए महंगी हो जाएंगी हो सकता है वो कम बिके यदि टेकनोलोजी यानि तकनीक में सुधार होता है तो नैने उत्पाद निकल कर आएंगे पुराने उत्पाद बहतर बनेंगे उनकी गुल्मत्ता सुधरेगी तो हो सकता है वो जादा भी के वेवसाई को जादा लाप प्राप्त हो यदि देश या उस स्थान की राजनिती में अनिश्चित्ता है तो निवेशकों के मन में भैपैदा होता है तो नए निवेशक उश जगह निवेश नहीं करते हैं यदि फैशन में या उब्भुकताओं के रुची में कोई परिवर्तन आता है तो बाजार में हो सकता है वरतमान उत्पादों की मांग में कमी हो जाए ऐसी कई चीजे हैं जो वेवसाय से बाहर होती है लेकिन वेवसाय को प्रभावित करती है इन सभी चीजों को हम वेवसाय का परियावरन कहते हैं तो फिर से एक बार अगर हम देखें कि वेवसाय का परियावरन उन चीजों से मिलकर बनता है जो व्यवसाइक के नियंतरण से बाहर है लेकिन वो उस पर प्रभाव डालती है तो बच्चों ऐसी चीजों की विशिष्टा क्या हो सकती है यानि व्यवसाइक परियावरण की क्या विशिष्टा है यानि व्यवसाइक परियावरण में जो भी चीज़े या घटक आती है वो व्यवसाइ से बाहर की होती है और उन सब को मिलाकर ही व्यवसाइक परियावरण बनता है इसलिए हम कहते हैं कि परियावरण बाहिय शक्तियों की समगरता है अब दूसरी विशेष्टा यह है कि इन में से कुछ शक्तिया विवसाय दर विवसाय भिन होती है यह शक्तिया विवसायों के लिए विशिष्ट सक्तिया होती है वही कुछ चीजे ऐसी है जो एक छेत्र या एक उद्योग के सबी विवसायों के लिए समान होती है यानि कि ये शक्तियां दो प्रकार की होती है विशिष्ट व साधरन अगर उदहरन लिया जाए मान लीजिए एक विवसाई है उस विवसाई के जो ग्राहक है जो उसके क्रेता है वो उससे जुड़े हुए विशिष्ट घटक है क्योंकि वो उस विवसाय के क्रेता है तो वो दूसरे विवसाय उसे जुड़ेवे नहीं है तो क्रेता या विवसाय के जो सप्लायर हैं जिनसे विवसाय अपना सामान खरिता है वो भी उस विवसाय विशेश के विशिष्ट घटक है वहीं दूसरी तरफ उस पूरे छेत्र या उस उद्योग से जुड़ी हुई सरकारी नीतियां, समाज की रीतियां इस तरह के चीजें वहां के सभी व्यवसायों पर असर डालेंगी तो वो साधारन शक्तियां हो गई यानि कि ये परियावरन की शक्तियां कुछ विशिष्ट होती है जो हर व्यवसाय की अपनी जुड़ी हुई शक्तियां होती है जबकि कुछ साधारन शक्तियां होती है जो सभी प्रकार के व्यवसायों को प्रभावित करती है तीसरी विशेष्टा यह है कि इन शक्तियों में इन सभी चीजों में आंतरिक संबंध होते हैं ये सभी चीजें जितनी भी चीजें परियावरन के अंदर आएंगी वो सब आपस में जुड़ी हुई होती है मान लेते हैं बच्चों कि हमारे समाज में ऐसा परिवर्तन आया जिसके कारण लोग अपने स्वास्थे के प्रती बड़े सजग हुए लोग स्वास्थ के प्रती सजग हुए तो जो स्वास्थे से जुड़ी हुई खाने पीने की चीज़े हैं जो अच्छे स्वास्थे को बढ़ावा देती हैं जैसे health drinks हो गए इनकी मांग बढ़ेगी इनकी मांग बढ़ेगी तो इनको बनाने वाले उद्योगों की बिक्री बढ़ेगी उनकी आई बढ़ेगी उसमें काम करने वाले लोगों की आई बढ़ेगी लोगों की आई बढ़ेगी तो लोग और पैसा खर्च करेंगे तो अन्य व्यवसायों के उत्पादों की मांग भी बढ़ सकती है तो एक सामाजिक परिवर्तन आर्थिक रूप से कई वो द्योगों या वेवसायों को प्रभावित कर सकता है तो ये सभी जो घटक हैं इसी प्रकार से आपस में जुड़े हुए रहते हैं एक चीज का असर दूसरी चीज को पैदा करता है उसका असर तीसरी को और फिर आपस में संबंदित होते हैं इस प्रकार बचों चौती वो सबसे मुख्य विशेष्टा परियावरण की है इसकी गतिशील प्रकृती परियावरण बड़ा ही गतिशील है ये कभी भी एक समान नहीं रहता कल स्थिती कुछ और थी आज कुछ और होगी हो सकता है अगले कुछ छणों में स्थिती बदल जाए क्या होगा इसका किसी को अनुमान नहीं है हमारे परियावरण में किसी भी प्रकार का परिवर्तन आ सकता है इसके कई उदाहरण आपके सामने होंगे सन 2016 में जब भारे सरकार ने डी मॉनेटाइडेशन यानि विमुदरी करण की नीती को लेके आई तो उससे कुछ छण पहले तक लोगों को नहीं पता था वेवसायों को नहीं पता था कि कितना बड़ा परिवर्तन आगे होने वाला है इसके कारण सभी वेवसायों को लोगों को भी अपनी लेन देन की प्रवर्ती में काफी परिवर्तन करने पड़े इसके पश्चाद 2017 में जब GST रागो किया गया तब भी वेवसायों को अपने अंदर काफी परिवर्तन करने पड़े हर साल, हर दिन, हर महीने कई बार परिवर्तन होते हैं तकनीकी परिवर्तन, राजनितिक परिवर्तन, नीतिगत परिवर्तन इस वर्ष 2020 में इतनी बड़ी महमारी जो दुनिया में फैली इसकी भी किसे ने कलपना नहीं की दी और इसके कारण पूरा वेवसायों परिवेश बदल गया तो वेवसायों और उसका वातवर्ण, परियावर्ण कब बदल जाएं हमें नहीं पता ये बहुत ही गतिशील है, आज कुछ है तो कल कुछ होगा, कोई नई चीज आएगी, कोई पुरानी खतम हो जाएगी कोई नई नीती, नई तकनी, कुछ भी हो जाता है इसलिए हम कहते हैं कि वेवसाय परियावर्ण बहुत ही गतिशील है और इसी से अगली विशिष्टा निकल कराती है, अनिश्चित्ता जैसा कि मैंने अभी कहा, कुछ महीनों पहले तक किसी को नहीं पता था कि इतनी बड़ी महमारी होगी, जो इतने बड़े स्तर पर वेवसायों को प्रभावित करेगी ये परियावर्ण में हुआ एक परिवर्तन है, जिसने वेवसायों को बदल कर रख दिया है कई वेवसायों बंध हो गए, कईयों को अपने आपको बहुत जादा बदलना पड़ा तो पर्यावरन में कल क्या हो जो वेवसाइक को प्रभावित करे इसको हम अनुमान नहीं लगा सकते कुछ भी हो सकता है इसलिए वेवसाइक पर्यावरन को अनिश्चित माना जाता है आखरी विशेश्ता है जटिलता अभी हमने कुछ देर पहले बात की कि व्यवसाईग परियावरन के घटक आपस में बहुत जादा संबन्धित या जुड़े हुए होते हैं क्योंकि यह सब आपस में इतना जुड़े हुए हैं और इतना जादा यह प्रभावित करते हैं लोगों को व्यवसाईओं आदिको कि इनको समझना इनके लिए तैयारी कर पाना बहुत ही जटिल कारी हो जाता है सबी चीज़ें आपस में बहुत जादा उलजी जुड़ी हुई हैं एक दूसरी में मिशुरित हैं जिसकी वज़े से व्यवसाईओं को इनको समझना बड़ा मुश्किल जान परता है इसलिए हम कहते हैं कि व्यवसाई परियावरण बहुत ही जटिल चीज है ये सारी विशिष्टाएं हमने परियावरण की देखी इनसे आप इतना तो समझ गए होंगे कि परियावरण व्यवसाईओं को बहुत जादा प्रभावित करता है और पल-पल इसका प्रभाव व्यवसाई महसूस करते हैं ऐसे में परियावरण की जानकारी वो समझ होना बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है तो आई अब बात करते हैं कि क्यों जरूरी है व्यवसाईओं परियावरण को सबजना आप क्यों इसे पढ़ रहे हैं आप व्यवसाई अध्यान के छात्र-छात्राए है यदि आप इसविशय को समझना चाहते हैं आगे जाकर यदि आप व्यवसाई के छेतर में कुछ करना चाहते हैं तो आपके लिए भी यह बहुत अनिवारी होगा कि आप अपने व्यवसाय, अपने उद्ध्यों के परियावरण को समझें पर क्यूं, क्यूं जरूरी है इसको समझना बट जो सबसे पहली बात तो यह है कि जिन व्यवसायों या जिन प्रबंधकों को अपने परियावरण की समझ होती है वो अपने वेवसाई के लिए संभावनाए या अवसर जल्दी पहचान पाते हैं इसलिए पहला महतु हमारा यही है कि अवसरों की पहचान वेवसाईक परियावरन हमें अवसरों की पहचान देता है और अवसरों की पहचान अगर हम कर पाते हैं तो हम उनका फायदा उठाकर पहल करके एक पहल के लाब को प्राप्त कर सकते हैं जिसे हम common भाषा में first mover advantage कहते हैं जो किसी अच्छे काम को पहले कर जाए उसे उसका लाब प्राप्त होता है इसके भी कई उदाहरण है बच्चो वर्ष 2016 में जब वीमुदरी करण या demonetization की नीती आई तो कुछ company थी जिन्होंने इससे जुड़े हुए अफसर को पहचाना उन्होंने digital payment यानि internet की सहायता से तकनीक की सहायता से भुगतान की प्रणालिया विक्सित की ऐसे कई company हैं जिनके app आप सब use करते हैं सब ही इनका उप्योग करते हैं ये company इतनी बड़ी company आज बनी क्योंकि उन्होंने 2016 में प्राप्त हुए उस अफसर को पहचाना पहल की इनमें पहल करने वाली सबसे बड़ी company पेटियम थी जो आज इतनी बड़ी company बन गई क्योंकि उस वक्त इसने पहल की और एक अफसर को पहचाना उस अफसर को पहचान कर लाब उठाया और इस market में पहले कूदी तो यदि हम अपने आसपास के परियावरन में होने वाले परिणामों या बदलाओं को अच्छे से समझते और जानते हैं तो हम उसका फायदा उठा सकते हैं और अपने वैविसाई को उसके लाब दिला सकते हैं लेकिन वहीं इसका दूसरा महत वह यह है कि जहां एक तरफ हमें अवसर पहचानने में मिलते हैं वहीं दूसरी तरफ परियावरन की समझ हमें खत्रे की पहचान भी करवाते हैं यदि कोई ऐसा परिवर्टन होने वाला है जिसके कारण हमारे वैवसाई को खत्रा है तो यदि हम निरंतर परियावरण को पढ़ रहे हैं उसको समझ रहे हैं तो हम उस खत्रे को पहले से पहचान जाएंगा और चेतावनी के तरह लेंगे और उसके लिए हम तैयारी कर सकते हैं यदि हमें लगता है कि कोई तक्नीक बदलने वाली है, हमें लगता है कि समाज में लोगों के रुची या फैशन में कोई परिवर्तन आने वाला है, तो हम अपने उत्पादों को उसके अनुरूप पहले से ढाल सकते हैं, ताकि इससे पहले कि दूसरी कंपनिया, दूसरी व्य सके उनका सामना कर सके तीसरा महत्व उपयोगी संसाधनों का दोहन बच्चों व्यवसाय परियावरण से कई साधन प्राप्त करता है उत्पादन के जितने भी साधन हैं वो हमें अपने परियावरण से ही प्राप्त होते हैं लेकिन हमारे परियावरण में हमारे समाज में किस परकार के साधन हैं किस परकार के सुविधाएं हमारे पास उपलब्द हैं यदि हम उनको अच्छे से जानते हैं हम संसाधनों की कमियों को यदि पहचानते हैं तो हम जो भी संसाधन हमारे पास या हमारे परियावरण में है उनका सर्वश्रेष्ट उप्योग कर पाएंगे हम यह देख पाएंगे कि कौन से संसाधन हमारे पास कम है कौन से जादा है कौन से कहां से प्राप्त होंगे उनको कैसे प्राप्त किया जाए समय पर प्राप्ति करके बहतर तरीके से उप्योग करके हम अपने संसाधनों का अच्छे तरीके से दोहन कर पाएंगे इसके लिए हमें इसकी समझ होना जरूरी है कि हमारे परियावरण में किस परकार के संसाधन है अगला महत्व तीवर्ता से हो रहे परिवर्तनों का सामना करना बच्चों हमने विशिष्टाओं में देखा कि परियावरन बहुत ही गतिशील है दिन प्रति दिन नए नए बदलाव परियावरन में होते हैं उतल पुतल होती है बाजार में कई प्रकार की बदलाव हमें देखने को रोजाना मिल जाते है ऐसे में यदि कोई वेवसाय और उसका प्रबंधन उसका मैनेजमेंट इन सभी बदलाओं से खुद को अपडेटेड रखता है खुद को इनसे अबगत रखता है तो उन्हें इसमें बड़ी सहायता मिलेगी कि कल को कुछ भी परिवरतन यदि होता है तो वो खुद को अपने वेवसाय को उसके लिए तैयार रख सकते है यदि हमें पता है कि कोई तक्नीक बदलने वाली है तो हम उसके लिए तैयारी करेंगे यदि हमें लगता है कि भोगताओं के रूची या फैशन में कोई परिवरतन आने वाला है या कुछ ऐसा हो सकता है जिससे हमारे वस्तो की मांग पर असर पड़े हम उसके लिए पहले से तैयारी कर सकते हैं तो हम इन निरंतर बदलते परियावरन के घटन घटकों से खुद को तैयार कर सकते हैं ताकि हमें एक शौक एक अचानक किसी चीज़ को जहलना न पड़े हैं एक शौक न लगे हमें चौथा महत्व है नियोजन वन नीती निर्धारण में सहायता बच्चों जब इतने सारे महत्व हमने देखे कि हमें अवसरों का पता लगता है हमें चेतावनियों का पता लगता है हम संसाधनों को ठीक से समझ पाते हैं हम बदलाओं को ठीक से समझ पाते हैं तो जब एक प काम में सहायता मिलेगी क्योंकि कोई भी नियोजन या नीती बनाते वक्त इन सभी बातों पर ध्यान देना जरूरी होता है तो इन सभी बातों का ज्यान प्रबंधक को या प्रबंधकों को सहायता देगा कि वो उचित नीतियां बनाएं उचित नियोजन करें हम कह सकते हैं कि परियावरण एक दिशा निर्देश परदान करता है माल लीजिए हमें दिखता है कि हमारे उद्योग में नई फर्मे बाजार में प्रवेश कर रही है तो यदि हम इसको भाप जाए कि नई नई फर्मे आ रही है तो हम समझेंगे कि प्रतियोगिता बढ़ने वाली है यदि प्रतियोगिता बढ़ने वाली है तो आप प्रबंधन को नीतिया बनानी पढ़ेंगे रण नीतिया बनानी पढ़ेंगे बढ़ती प्रतियोगिता या बढ़ने वाली प्रतियोगिता से निपटने की कैसे कोई स्कीम चलाई जाए, कोई डिसकाउंट दिया जाए या अपनी वस्तू की गुर्मत्ता को सुधारा जाए क्या किया जाए कि हम आने वाली इस प्रतियोगिता से निपट सके बच्चो अगला महत्व है निश्पादन में सुधार निश्पादन अर्थात पर्फॉमेंस यानि एक व्यवसाई किस प्रकार अपना काम कर रहा है उसके वित्य परिणाम वह उसे जुड़ेवी बाकी चीज़े किस प्रकार की आ रही है अब यह तो आप समझी गए होंगे कि परियावरन को समझने के बहुत से लाब है और सबसे महत्वपूर्ण यह है कि व्यवसाई को उसके प्रबंधन को नीतियों के निर्धारन में सहयता मिलती है अच्छे नियोजन करने में सहयता मिलती है तिवधी एक व्यवसाई वो उसका मैनेजमेंट यानि प्रबंधन अच्छी नीतिया बनाता है अच्छे नियोजन बनाता है और उसका अच्छे से क्रियानवन करता है तो उससे उसका निश्पादन यानि पर्फॉर्मेंस भी सुधरेगा, बहतर होगा वो अच्छा व्यवसाई करेगी, अच्छा लाब कमा सकती है तो बच्छो इन चीजों को पढ़कर हमें ये पता लगा कि व्यवसाई के लिए कितना अनिवार्य है उसके पर्यावरन को समझना अब आईए हम भी पर्यावरन को थोड़ा समझते हैं अभी तक तो हमने यहाँ देखा कि पर्यावरन को समझना अनिवार्य है लेकिन परियावरन है क्या परियावरन के घटक क्या है तो बच्चों परियावरन के घटक ये आयाम मुख्यता पांच वर्गों में बाटे गए है सामाजिक परियावरन राजनीतिक परियावरन आर्थिक परियावरन तकनीकी परियावरन वह कानूनी परियावरन ये पांच के परियावरन है एक एक करके हम इनको देखते हैं कि इनका क्या अभिप्राय है बचों सबसे पहला आयाम या घटक है आर्थिक परियावरन का अर्थ है कि किसी भी जगह, इस्थान, देश, राष्ट्रादी की अर्थ विवस्था में होने वाले वो सभी परिवर्तन जो एक विवसाय को प्रभावित कर सकते हैं अर्थ विवस्था से जुड़ी भी वो सभी चीज़ें चाहे वो बैंकों के ब्याजदर हो, अर्थ विवस्था की महंगाई दर हो, आर्थिक नीतिया हो, अर्थ विवस्था की प्रकृती हो, लोगों का आयस तर हो, ऐसी कई सारी चीज़ें एक अर्थ विवस्था में होती जो व्यवसाय को प्रभावित करती है इन चीजों को हम उस व्यवसाय का आर्थिक पर्यावरन कहते है उदाहरन के लिए यदि बाजार में बैंकों की रिंड़िस दने कम हो जाए खास करके लंबी अबधी के रिंड की दने अदि कम हो जाए तो इसका फायदा आटो मोबाइल निर्माताओं को मिल सकता है क्योंकि यदि रिणों की दरें कम होंगी तो उब्भोकताओं के लिए घर या कार आधी खरीतने के लिए रिण लेना आसान हो जाएगा इससे कार निर्माताओं को या जो कंस्ट्रक्शन किया भवन निर्मान कमपनिया है उनको फायदा पहुँचेगा इसी प्रकार्यदी देश का जीडिपी या सकल घरिल उत्पाद बढ़ता है उसमें वृद्धी होती है तो लोगों की आए भी बढ़ेगी खास करके उनकी प्रायोजी आए यानि वो आए जिसे वो खर्च करते हैं वो बढ़ेगी जब लोग जादा खर्च करेंगे तो वस्तवों या उत्पादों की मांग में भी वृद्धी होगी तो ऐसे कई चर हैं कई चीजें हैं अर्थववस्ता की जो अर्थववस्ता में पूरी अर्थववस्ता के सासत व्यवसायों पर भी प्रभाव डालती हैं इन में से कुछ मुख्य चर हैं आपके सामने आपके स्क्रीन पर होंगी एक बार उन पर नजल डालते हैं तो बच्चों जैसा कि आप देख सकते हैं, कुछ ऐसे मुख्य चर इस प्रकार हैं भुक्तान शेश, वो विदेशी मुद्रा में संचय कम्य परिवर्तन बचत्व निवेश के दर, आयात नर्यात के दर अर्थ विवस्था में निजीवस आर्वजनी छेतर की क्या भूमी का है परिवहन सुविधाओं का विस्तार, संप्रेशन यानि सूचना या संचार सुविधाओं का विस्तार अर्थ विवस्था में मुद्रा की क्या पूर्ती है तो ऐसे कई मदें होती हैं जो आर्थिक परियावरन के पहलू के तरह काम करती हैं और वह अर्थ विवस्था में विवसायों को प्रभावित करती हैं बच्चों इसके बाद परियावरन का दूसरा आयाम है सामाजीक अर्थ विवस्था सामाजिक अर्थ विवस्था में समाज के विविन्न पहलो चाहे हो समाज के रिती रिवाज हो समाज में किस प्रकार के लोग हैं किन धर्मों, किन जातियों किस तरह की सोच, किस तरह के सिक्षा किस तरह के लोग हैं किस तरह के तियोहार बनाए जाते हैं लोगों की सोच क्या है, लोगों के दिन्चरिया में क्या परिवर्तन आ रहा है, इस तरह की चीजें सामाज या सामाजिक परियावरण का हिस्सा होते हैं, जो की वेवसाय पर भी असर डालते हैं पुदारण के लिए स्वास्थिव फिटनेस आज बड़ी संख्या में शहरी लोगों में लोकप्री हो रहा है, इसके कारण जैविक खाद्य पदार्त, डायेट पेपदार्त, जिम, मिनरल वाटर, इस तरह की कई उत्पाद ये सेवाएं हैं जिनकी मांग बढ़ गई हैं, और मेतियोहार, सिक्षास्तर, महिलाओं के स्थिति, स्वास्थिक स्थिति, ऐसे कई मुख्ये पहलू आपके सामने इसमें आपको नजर आएंगे, तो समाज के वो पहलू, जो समाज के साथ-साथ व्यवसायों पर प्रभाव डालें, वो समाजिक परियावरन कहलाते हैं, बच् जानिक नवीनता, नई खोजे, नई तकनीक का आना, तकनीक में सुधार होना, इस तरह की चीजें प्रोद्यवगी के परियावरन का हिस्सा बनती हैं, चौथा परियावरन है, राजनेतिक परियावरन, बच्चो राजनेतिक परियावरन में देश में किस प्रकार की राजन नीतियां क्या हैं सरकार विवसायों के लिए क्या कर रही है किस प्रकार की नीतियां बना रही है ये सभी चीजें सम्विधान से जुडिवी चीजें सम्विधान में किस प्रकार के एक राजनेतिक तंतर को बनाया गया है ये सभी चीजें राजनेतिक पर्यावरन का हिस्सा है यदि किसी देश की राजनितिक पर्यावरन में मानलीजी अस्थिरता पाई जाती है बार-बार वहां सरकारें बदलती है हर सरकार आती है तो पिछली सरकार के नीतियों को बदल देती है नई नीतियां लाती है तो इससे क्या होगा? जो निवेशक हैं चाहे वो देशी निवेशक हों या बाहर से आने वाली विदेशी निवेशक उनके मन में हमारे देश के प्रती अच्छी भावना नहीं होगी वो निवेश नहीं करेंगे इसी प्रकार अन्यक जो पहलू है जो सरकार के फैसलों उनकी नीतियों से जुड़ेवे पहलू है वो सभी वेवसायों पर उनके निश्पादन पर असर डालती है इसलिए राजनेतिक परियावरण भी एक महत्व पूर्ण परियावरण माना जाता है इसके अंदर भी आने वाले कुछ मुख्य बिंदू आपके स्क्रीन पर सामने आएंगे इनमें अधियाब देखें तो वही बाते हैं जैसे कि देश का सम्विधान राजनेतिक प्रणाली, दलों की प्रकृति वा प्रकार, नेतित्व किस प्रकार का है राजनेताओं की नैतिकता किस प्रकार की है सरकारी एजिंसियां किस प्रकार अपना कारे कर रही है ऐसे कई पहलू आपके सामने हैं ये सभी पहलू देश की राजनेति वा सरकार से जुड़े हुए हैं जो कि वेवसाय पर असर डालते हैं बच्चो आखरी आयाम है विधिक या कानूनी परियावरण इसमें कुछ मोख्य चीज़ें आती हैं जिन्हें आप ध्यान से देखिए सबसे पहला सरकार द्वारा पारित किये गए विभिन्य विधियक जैसे 2017 में सरकार ने GST का विधियक पारित किया ऐसे कोई भी विधियक या कानून कानूनी परियावरण का हिस्सा है यदि सरकार या सरकारी आधिकारियों द्वारा कोई आदेश जारी किये गए जैसे सरकार ने प्लास्टिक पर बैन किया सिगरिट तमबाकों को बैन किया प्रतिबंद लगाया तो ऐसी चीज़े इस तरह के आदेश भी इसका हिस्सा है नियायालयों के फैसले यदि कोट या नियायालय किसी विशय पर अपना फैसला सुनाते हैं तो उनके फैसले भी कानूनी परियावरण का हिस्सा माने जाते है वह इसके अलावा केंद्र राज्य वह स्थानी अस्तर पर नियुक्त किये गए विभिन्य कमिशन वह एजेंसिया यदि कोई नियायालयों के फैसले इस्थानी या राज्य परियावरण का हिस्सा माने जाएंगे इन में से कोई भी चीज वह वसाय को प्रभावित कर सकती है तो विदिक परियावरण के अंदर कानून या विधेयक, सरकारी आदेश, नियायलयों के फैसले, स्थानी या राजनीतिक या राज्य स्थार पर बनाएगे कमिशन आदी के निर्ने शामिल होते हैं तो बच्चों ये हमारे व्यवसायक परियावरण के पाच मुख्य घटक थे आज हमने परियावरण के महत्तू को समझा, उसकी विशेष्टाओं को जाना, वह इन पाचों घटकों के बारे में समझा ये पाच घटक आप अच्छे से पढ़ें, चाहे वो सामाजिक हो जो समाज के पहलूओं की बात करते हैं जैसे की कौन सा तिवहार है, लोगों के क्या सोच है, लोगों का सैक्षणिक स्तर क्या है चाहे वो आर्थिक पहलूओं की बात हो, कि देश में ब्याजदरें क्या है, महंगाई दर क्या है, आयका स्तर क्या है चाहे वो तकनीक में होने वाले परिवर्तन वादिक की बात हो, जो तकनीक ये परियावरण बन जाते हैं चाहे वो राजनीती में होने वाले परिवर्तन है या कानूनी सुधार या कानूनी परिवर्तन है ये पाचो आयाम मिलकर व्यवसाय के परियावरण का निर्मान करते हैं अगले भाग में हम भारत की अर्थ ववस्था में पिछले कुछ समय में आई परिवर्तनों पर संक्षिप्त में चर्चा करेंगे वो देखेंगे कि किस प्रकार परियावरन में हुए परिवर्तनों ने भारत में वेवसायों को प्रभावित किया है आज के भाग में इतना ही धन्यवाद झाल जग झाल